तो दोस्तो मैं विकरम सिंग आप सबी का तहय दल से स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल डिफिर्ण्स इस्टेडी जौन पर एक बार फिर से दोस्तो तो हाँ दोस्तो बिलकुल सच में जैसा कि आपने थमनेल देखा है हम इस वीडियो में बात करेंगे तीन तरीकों से आप भारतिये सेना को जोइन कर सकते हैं आफटर 12 बारवी के बाद हाँ दोस्तो क्या आपने 12 पास आउट कर चुके हैं अपने 12 बारवी पास कर ली है और अगर आप भारतिये सेना में इंडियन आर्मी भारतिये थल सेना को इंडियन एर फोर्स भारतिये वाई शेना और इ आपका भी सपना है आपका ड्रीम है कि हम भारतिय शेना जोइन करके देश की रक्षा करें तो दोस्तों आपका वो सपना जरूर पूरा होगा उसके लिए महनत करते रहे हैं और हम आपके उसी सपने को पूरा करने के लिए छोटी सी महनत कर रहे हैं कि आपको पता लग से कि कि मोके हिंदेश की रक्षा करने के लिए दोस्तो हम इसमें अपने लिफेंस टेडी जोवन पर डिफेंस कीजी वीडेकी ने डालते रहते हैं जिसमें हम उसे युपने रिलेटेड पढ़ाई मैटर जो होता है वो डालते रहते हैं और जल्द ही हम काफी और हमारे courses launch करने वाले हैं इस channel के उपर तो दोस्तो वीडियो को like कर दीजिएगा और channel को subscribe भी कर लीजिएगा चलिए हम इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तो जो हमारे तीन तरीके हैं भारती सेना को join करने के after 12 आपने बारी उपास कर ली है उसी बीच में students जो भारती सेना जाने का मोका होता है वो गवा बैठते हैं तो उन ही के लिए है सबसे पहले मैं आपको बता दू कि अगर आप हमारे चैनल defense study zone पर पहली बार आए हैं तो चैनल के नीचे जो बनने वाला red killer का subscribe button है उसे दबा दीजिए साथ ही बनने वाले बैल आइकन को भी प्रिस कर लीजिएगा ताकि मैं कोई वीडियो डालू तो उसका notification सबसे पहले आपको मिल सके और आप वीडियो को सबसे पहले देख सके defense studies on YouTube channel for NDA, Air Force and Navy जैसा कि आपको पता है दोस्तों भारती है सेना विश्व की चोथी सबसे बड़ी सेना है जी हाँ बिलकुल भारती जो आर्मी है इंडियन आर्मी है भारती शेना है वो विश्व की चोथी सबसे बड़ी सेना है इसमें हर साल लाखो जो soldier होते हैं वो भरती किये जाते हैं और लाखो soldier retirement किये जाते हैं भारतिय सेना आपको काफी facilities देती है जैसे आपको good salary देती है आपकी job security देती है आपको retirement के time pension देती है ऐसी काफी अच्छी अच्छी facilities भारतिय सेना आपको मुफ्त में देती है दोस्तों तो भारतिय सेना को join करने का बहुत ही लोगों का बहुत ही दोस्तों का सपना होता है वो स्टार्ट हमारा पहला तरीका है दोस्तों एंड ये एंड ये नेशनल डिफेंस अकैडमी राष्ट्री रक्षा अकादमी के थुरू आप बारी उपास हैं तो आप बारी उपास के बाद में भारतिय वायु शेना इंड नेवी भारतिय नो शेना एंड इंड अर्मी भारतिय की पोश्ट पर जोइन कर सकते हैं भारतिये सेना को दोस्तों अगर आपने 12 पास आउट कर ली है या आप 12 अपेरिंग है तो भी एंडिये की एक्जाम आप दे सकते हैं इसकी जो सेलेक्शन प्रोसीजर होता है दोस्तों वो उसमें आपको सबसे पहले रिटेंट टेस्ट देन तो वो साड़े 16 से साड़े 19 वरस होती है इसका जो एजेक्शनल क्वालिफ्केशन होता है इंडिये के लिए वो 12 पास और 12 अपेरिंग होता है साथ ही एंडिये के लिए आपका मेरिटल स्टेटिस tatacy होना जरूरी है आप एक सिंगल पर रसन होने जरूरी है अगर हम पेपर का paper होता है उसमें 120 question time होता है 2 hour 30 minute और every question 2.5 marks का होता है जबकि जो हमारा second paper होता है जी 80 उसके अधर 150 question होते है 50 minute sorry 50 English question होते है 100 GKGS और current affairs के question होते है time 2 hour 30 minute का आपको मिलता है every question 4 marks का होता है आपको इसके लिए unmarried candidate ही केवल eligible होते हैं दोस्तों तो इसके थरू एंडिय के थरू यह सबसे अच्छा मौका है मेरी और से जिसके थरू आप भारतिय सेना को जोइन कर सकते हैं एक बड़े आदिकारी officer बन सकते हैं और अपनी देश की रक्षा कर सकते हैं दोस्तों भारतिय सेना में आपको बहुत ही अच्छी अच्छी option मिलते हैं आपको बहुत अच्छी अच्छी facility मिलते हैं साथ ही आपका एक अलग ही रुतवा होता है इसके अलावा हमने चैनल पर और भी वीडियो डाले हैं अंडिय से डीटेड दूसरा हमारा option है दोस्तों तीएस एंट्री technical entry scheme ओब दोस्तों एंट्री आप technical आंट्री scheme अगर आप टेक्नीकल एंट्री इसके बारे में अगर हम बात करे तो दोस्तों इसकी जो एज साड़े सोलवरे से साङْए उनीस साल ओके जो सतर प्रतीसक्त मार्ग्ष होना जरूरी है यह क्वल साइन्स के स्टुडिंस के लिए ही है यह ऑक्षिन् weekly होता है कोई भी बंदा उसकी लिए फोर्म एपलाइ कर सकता है जैसे आर्ट साइन्स कॉमर्स कोई भी हो वर थे दिईयस्यस्य क бол vegan ही होता है वो ही फोर्म फिलिप कर पाता है इसके अंदर 70 percent कम से कम होना ज़रूरी है इसके जो यह तर्ड हमारा ओफिशन है दोस्तों सोलजर एंट्री इसकी सोलजर एंट्री स्कीम जो होती है दोस्तों इसके बारे में आपको इंडियन आर्मी के ओफिशल वेब साइट है उस पर तथा आपके जो लोकल न्यूज़ पेपर होते हैं वहां से इसकी जानकर मिल जाएगी इस soldier general duty जिसकी age होती है 19.91 साल दोस्तो तथा जो युग्यता होती है वो दस्वी पास होती है इसके अलावा हमारी जो और इसके अंदर vacancies होती है जो post होती है वो है soldier color soldier tech, soldier tradesman soldier nursing assistant ये हमारी other post होती है इन सभी post के अंदर जो age का जो होता है उमर होती है वो 7.5 से 23 साल होती है दोस्तों हाँ अब सबी में 7.5 से 23 साल होती है तदा सोलजर के लिए आपके पास 40% मार्क्स मेंथ और इंगलिस में होना जरूरी है सोलजर टेख के लिए 40% PCM सोलजर ट्रेट्षमेंट के लिए 8 और 10th ITIN तदा nursing assistant के लिए 40% marks in PCB में होना आपके लिए बहुत जरूरी है इसके बाद में इसका सबसे पहले जो soldier के लिए होता है वो उसका physical होता है फिर उसका medical or physical rated test होता है ये इसका selection procedure होता है तो दोस्तो इस वीडियो के अंदर हमने आपको तीन तरीके बताए है जिनसे आप भारतिय शेना को जोइन कर सकते हैं अलग-अलग है NDA है TES है और आपका SES है soldier entry scheme है अगर आपको नहीं पता था तो आप इनके मौका उठा सकते हैं फायदा उठा सकते हैं भारतिय शेना को जोइन कर सकते हैं अपने dream को पूरा कर सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको वीडियो वास्तों में अच्छा लगा हो रही है लिया आपको कुछ help मिली हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा कुछ भी क्यूशन हो आपका तो नीचे कमेंट बोक्स में एड कर दीजिएगा वीडियो को अपने दोस्तों में जरूर सेयर करें अपने फेस्बुक जो सोशल अकाउंट है आपके सोशल जो भी फेस्बुक, इंस्टेग्राम, ट्वीकर, हाँ ट्वीटर, हाँ जग है इसको सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा साथ ही बनने वाले बैल आइकन को भी प्रेस करें आपके लिए एक और साथ ही खुसकवरी बता देता हूँ कि हम especially NDA Air Force Navy के लिए जल्द ही एक जनौवरी 2020 से Mathematics का नया कॉर्स लॉंच करने वाल है सो कॉर्स का फाज़ा जरूर बताए, साथ में जरूर बताए थेंक्यू सो मच, लव्यो गाईज, वीडियो को लाइक सेर जरूर कर दीजेगा, थेंक्यू जर में जर जरूर को लिए मह जरूर झाउनी आए कर दो works and having an engine, above all another解